तितली उड़ी उड़ जो चली।
दोस्तों, ये बताते हुए बेहद ज़्यादा दुख हो रहा है कि बॉलीवुड की मशहूर गायिका, संगीतकार व गीतकार शारदा राजन जी का बुधवार को छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
सोच के बताएंगे हम मिलते।
वे पिछले कुछ दिनों से कैंसर से पीड़ित थी और शारदा जी साठ और सत्तर के दशक के लोकप्रिय गायकों में से एक थी। और शारदा जी का जन्म 25 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को तमिलनाडु के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उन्होंने 1970 की फिल्म जहां प्यार मिले में कैबरे गीत बात जरा है आपकी के लिए महिला पार्श्व गायिका का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। उन्नीस सौ छियासठ में आई फिल्म सूरज का उनका गाना तितली उड़ी उड़ जो चली फूल ने कहा आज मेरे पास, तितली कहे मैं चली आकाश बहुत लोकप्रिय हुआ था।
तितली उड़ी उड़ जो चली, फूल ने कहा।
इस गाने से उन्हें एक अलग ही पहचान मिली थी। और दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, शारदा राजन जी ने मोहम्मद रफ़ी, आशा भोसले, किशोर कुमार, यशुदास, मुकेश और सुमन कल्याणपुर जैसे बॉलीवुड के दिग्गज गायक हैं जिनके साथ काम किया। इसके साथ ही मोहम्मद अजीज साहब, शब्बीर कुमार जैसे गायकों के साथ भी उन्होंने काम किया। और दोस्तों, उन्होंने बहुत सारे फिल्में हैं उनमें तो अपनी आवाज़ दी ही है, इसके साथ ही बहुत सारे फिल्में हैं जिनमें संगीत दिए और गीत भी लिखे। उन्होंने उस समय की प्रमुख अभिनेत्रियों जैसे वैजयंतीमाला, सायरा बानो, हेमा मालिनी, शर्मिला टैगोर, मुमताज़, रेखा और हेलेन को अपनी आवाज़ दी। इतना ही नहीं, शारदा जी पहली भारतीय महिला गायिका थी जिन्होंने अपना पॉप एल्बम लॉन्च किया। उन्नीस सौ इकहत्तर में रिलीज़ हुए उनके एल्बम का गाना सिजलर्स था और उन्होंने बॉलीवुड के अलावा तेलुगु, मराठी और अंग्रेजी जैसी कई भाषाएं हैं जिनमें अपनी आवाज़ दी। मिर्ज़ा गालिब की लोकप्रिय गज़लों पर आधारित उनकी गज़ल एल्बम अंदाज़ बयां 2007 में रिलीज़ हुई, लेकिन ये एल्बम उतने ज़्यादा कमाल नहीं कर सकी। और दोस्तों, शारदा राजन जी ने बहुत सारे फिल्में हैं जिनमें अपना योगदान दिए, जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। लेकिन दोस्तों, दुख इस बात की है कि अब बॉलीवुड की मशहूर गायिका, संगीतकार व गीतकार शारदा राजन जी हमारे बीच नहीं रही। तो दोस्तों, हम लोगों की तरफ से शारदा राजन जी को भावपूर्ण श्रद्धांजलि और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो दोस्तों, और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए।